बाई गुरुजी का खालसा बाई गुरुजी के फते की तरह ही पंजाब से भी बिलकुल बेदखल कर सकता है एक्जिट पोल के रिजर्ट को जमीनी हकीकत दिखा करे कॉंग्रेस से सत्ता चीनने वाली आमादमी पार्टी के सरकार की कमान भगवन्त मान समालेंगे इस जीत से ये तैह हो गया है कि दिल्ली के बाहर भी केजरिवाल अपनी धाक जमाते जा रहे है 2017 में 20 सीटों से शुरुआते करने वाली आमादमी पार्टी आज पंजाब की कुरसी की असली हकदार हो गई है लेकिन एक जीत की अबारती यू रातो रात ही नहीं लिख दी जाती केजरिवाल और उनकी पार्टी ने इस दिन के लिए बहुत महनत की है और उनकी ये कहानी आज से नहीं बलकि फ्लेश बैक में साल 2013 से शुरू होती है तो चलिए जानते हैं कि कैसे इस शक्स और इसकी पार्टी ने दिल्ली की तस्वीर बदल कर पंजाब में अपनी जीत पर महर लगा दी अन्ना अंदोलन के गलियारों से निकल कर ब्रश्टाचार के खिलाफ मुहीम चलाने वाले केजरिवाल की तकदीर साल 2013 में ही तैह हो चुकी थी कॉंग्रेस के ब्रश्टाचार को मुद्दा बना कर उसके गड़ दिल्ली से जीत हासिल करके आमादमी पार्टी ने इतिहास रच दिया था और उसके बाद लगतार दो विधानसभा चुनावों में जीत हासिल करके केजरिवाल ने देश भर में ये संदेश दे दिया था कि वो अब बाहर भी लड़ने को तयार हैं लेकिन इन्हें अपनी कमजोरिया और ताकत बखू भी पता थी इसलिए शुरुआत में इन्होंने छोटे-छोटे राजियों पर ही पकड़ बनानी शुरू की वैसे तो अरविंद केजरिवाल की पार्टी 2017 में भी पंजाब में चुनाव लड़ी थी लेकिन वहाँ पर ये पार्टी 117 में से सिर्फ 20 सीटे ही लापाई थी इसी की बदालत हुआ ये कि आम आदमी पार्टी को ये confidence आ गया कि वो पंजाब की गद्धी पर बैठ सकती है दरसल पंजाब दिल्ली के नस्दीक भी है और दिल्ली में भी पंजाबी लोगों की काफी आबादी है और इसका फाइदा आम आदमी पार्टी उठा सकती थी यहीं से शुरू ही केजरिवाल की तैयारी जिसके लिए हैं उन्होंने पाच सालों तक दम लगा कर मेहनत की हम आपको अब बताएंगे वो factors जिनकी वजह से पंजाब में केजरिवाल की सरकार बनी है और साथ ही ये कि कॉंग्रेस की कौन सी दिक्कते थी जिनकी वजह से जनता जनार्दन ने उनकी कुरसी खीच ली सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि कॉंग्रेस को आखिर क्यों मूगी खानी पड़ी असल में पिछले पाच सालों में कॉंग्रेस ने कुछ ऐसे काम किये थे जिनकी बदौलत वोसे चुनाव में मजबूत ही के साथ खड़ी हो सकती थी कैप्टेन अमरिंदर सिंग की लीडर्शिप में चल रही कॉंग्रेस ने यहाँ पर स्कूली एजूकेशन वगेरा को बढ़ावा दिया सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तो तब आया जब पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने किसान अंदोलन का समर्थन कर दिया इस अंदोलन के समर्थन ने पंजाब में कॉंग्रेस को मजबूत भी कर दिया लेकिन दिक्कत हो गई आखरी कुछ महीनों में ठीक वैसे ही जैसे कि किसी मैच के आखरी ओवरों में कोई स्टार बॉलर पिट जाए चुनाफ से कुछ महीनों पहले ही कॉंग्रेस भीतर घात का शिकार हो गई मजबूत दिख रही कॉंग्रेस की कैप्टेन अमरिंदर सिंग से अनबन हुई जिसका नतीजा ये हुआ कि अमरिंदर सिंग ने सिर्फ सीम की कुर्सी नहीं छोड़ी बलकि पूरी पार्टी ही छोड़ दी इस समय कॉंग्रेस की एक और मुसीबत थी और वो थे नवजोत सिंग सिद्धू सिद्धिव अमरिंदर के सबसे बड़े विरोधी माने जाते हैं और अमरिंदर सिंग को हटाने में भी उनका उतना ही बड़ा हाथ था ऐसे में सब को लगा कि अब पंजाब की कुरसे पर सिद्धू को बिठाया जाएगा लेकिन यहीं पर एक खेला हो गया कॉंग्रेस आला कमान ने एक नए चेहरे यानि की चरणजीत सिंग चन्नी को बना दिया पंजाब का नए सियम चन्नी दलित चेहरा है और कॉंग्रेस ने उन्हें मुख्यमंत्री बना करे पंजाब की दलित चेहरे को आगे बढ़ा करे नया वोट बैंक तयार करने की सोची और वो इस रणनीती में काम्याब भी हो रहे थे लेकिन इसी समय एक और ऐसी बात हो गई जो कॉंग्रेस के लिए घाटे से कम नहीं थी हुआ ये एक ही कॉंग्रेस के विरोध में एक और गुट तयार हो गया जो सिद्धू के साथ खड़ा था इस तरह कॉंग्रेस अपनी पार्टी के जंजाल में फस्ती चली गई और इलेक्शन से महज 90 दिन पहले सियम बने चन्नी इतने कम समय में ही कोई ऐसी जहापन नहीं छोड़ सके जिससे की वो अपने दाविदारी को पुखता कर ले एक तरफ जहां कॉंग्रेस अपने घर की लडाईयों से जूज रही थी वही आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस की ने लडाईयों का फाइदा उठा रही थी सबसे पहले केजरिवाल की पार्टी लोगों को ये समझाने में कामयाब रही कि मुफ्त शिक्षा, मुफ्त बिजली पानी वाला दिल्ली मॉडल असल में बेहद कामयाब है और पंजाब के लोगों को इसकी जरूरत है इसके बाद एक जो जरूरी बात थी वो ये एक दिल्ली में पूरी बहुमत वाली सरकार है जिसमें फिलहाल कोई भी तरगात या पार्टी के अंदर दुश्मनी वाली बात अभी तक नहीं आई है इसलिए कॉंग्रेस से बहतर आप्शन आम आदमी पार्टी ही है इसके लावा किसान अंदोलन का समर्थ ने सिर्फ कॉंग्रेस ने नहीं किया था जब किसान दिल्ली के बॉर्डर्स पर धरना दे रहे थे तब केजरीवाल ने खुल कर उनका साथ दिया था जाहिर है कि अमरिंदर सिंग के जाने के बाद कॉंग्रेस किसानों से ये दावा नहीं कर सकते थे कि पार्टी ने किसानों की मदद की है क्योंकि अमरिंदर सिंग की नई पार्टी ये काम पहले से ही कर रही थी आपको बता दें कि पंजाब में काफी काम किया लेकिन इन सभी कामों में आग लग गई केजरिवाल के सपनों से और अपनी ही पार्टी के अंदर मची हल चल से और इसी का एक नतीजा ये है कि आज सत्ता पर काउंगरेस की जगा केजरिवाल की सरकार है अब आने वाले पाच सालों में ये पार्टी पंजाब को कहा तक लेके जाती है ये इनकी नीतियों पर डिपेंड करेगा और कैसे पंजाब को दिल्ली की तर्स पर ही केजरिवाल और भी ज्याद़ डवलप करेंगे ये भी देखना होगा क्योंकि पंजाब की इस सत्ता से केजरिवाल की ये पार्टी आने वाले समय में दूसरे राज्यों में भी अपनी पकड़ बना सकती है इसलिए ये एक golden opportunity है जिसे आमादमी पार्टी बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहेगी अब देखना ये होगा कि अगले पाँच सालों में पंजाब की सरकार में केजरिवाल का रोल भगवतमान के मुकाबले कितना होगा और भगवंत मान अपनी कितनी पहुच बना पाते हैं क्योंकि इस जीत के बाद केजरिवाल भी खुद भी भविश्य के ब्रधानमंत्रिपद के दावेदार के रूप में प्रजेक्ट हो सकते हैं और भगवंत मान पर भी ये जिम्मेदारी होगी कि वो आने वाले समय में पंजाब की राजनीती में ठीक उसी तरह से अपनी पार्टी को स्थाई रूप दे सके जैसा कि आमादमी पार्टी ने दिल्ली में किया है वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताएं वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें